नमस्कार, आप सबका स्वागत है Jus Hindi में। मैं हूं आपके साथ अनुराधा शर्मा और लेकर हाजिर हूं आपका शो डिकोड द कोड्स। तो चलिए करते हैं प्रोग्राम की शुरुआत। 2014 का मामला है। हरिद्वार में रहने वाली सोनिया की मुलाकात राहुल नाम के शख्स से होती है। राहुल अक्सर गंगा आरती देखने हरिद्वार के गंगा घाट पर जाता था। दोस्ती प्यार में बदली और दोनों ने शादी कर ली। नौ साल साथ में रहने के बाद 2023 में सोनिया को पता चला कि उसके पति का असली नाम राहुल नहीं, अजहर अहमद है। सोनिया ने हरिद्वार के कनखल पुलिस थाने में अपने पति के खिलाफ केस दर्ज कराया है। अब आप सोच रहे होंगे कि हम इस खबर की बात क्यों कर रहे हैं। इस खबर की बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पहचान छिपाकर या बदलकर शादी के मामले अक्सर खबरों में आते रहते हैं, लेकिन अब ऐसा करना महंगा पड़ सकता है। नए प्रस्तावित कानूनों में सरकार ने नाम बदलकर यौन संबंध बनाने पर 10 साल की सजा का प्रावधान किया है। 11 अगस्त को केंद्रीय गृह मंत्री amit shah ने लोकसभा में बिल पेश करते हुए कहा, नए कानून में महिलाओं के खिलाफ अपराध और उनके सामने आने वाली कई सामाजिक समस्याओं का समाधान किया गया है। पहली बार ऐसा हो रहा है कि अपनी पहचान छिपाकर और झूठे वादे करके महिलाओं के साथ शारीरिक संबंध बनाने को अपराध की श्रेणी में लाया जा रहा है। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं कि पहचान छिपाकर शादी करने पर क्या प्रावधान और सजा है। अगर कोई व्यक्ति शादी, रोजगार या प्रमोशन का झूठा वादा कर महिला से यौन संबंध बनाता है तो उसे सजा होगी। वहीं यह सजा 10 साल तक बढ़ाई जा सकती है और इसके साथ जुर्माना भी लगाया जा सकता है। इस धारा के तहत अगर कोई व्यक्ति पहचान छिपाकर शादी कराता है तो उस पर भी 10 साल तक की सजा का नियम लागू होगा। हालांकि इस धारा के अंतर्गत आने वाले मामलों को रेप की श्रेणी से बाहर रखा गया है। नए कानून के मुताबिक अगर पीड़िता या पीड़ित को उससे संबंध बनाने वाले से जुड़े तथ्य की गलत जानकारी है तो यह नहीं कहा जा सकता कि उसने यौन संबंध के लिए सहमति दी है। अभी आईपीसी की धारा 90 में इसका जिक्र है, लेकिन नए कानून में नाम बदलकर या नौकरी का झूठा प्रलोभन देकर संबंध बनाने की बात को स्पष्ट रूप से अपराध बताया गया है। कौन सा कृत्य कब अपराध में बदल जाता है और उसके लिए क्या सजा होनी चाहिए, ये फिलहाल भारतीय दंड संहिता के तहत तय होता है। 500 से ज्यादा धाराओं में अलग-अलग अपराधों और उनके लिए दी जाने वाली सजा को परिभाषित किया गया है। करीब 160 साल पुराने इन कानूनों में समय-समय पर जोड़ घटाव भी किया जाता है, लेकिन इसके स्वरूप को नहीं बदला गया। अब भारत सरकार एक बड़ा बदलाव करने जा रही है। देश के गृह मंत्री amit shah ने लोकसभा में भारतीय दंड संहिता, दंड प्रक्रिया संहिता और भारतीय साक्ष्य अधिनियम की जगह तीन नए कानूनों का मसौदा पेश किया है। माना जा रहा है कि जल्द ये तीनों बिल संसदीय प्रक्रिया को पूरा कर कानून की शक्ल ले लेंगे।
बिल पेश करते हुए amit shah ने कहा 1860 से 2023 तक अंग्रेजों के बने हुए कानून के आधार पर इस देश की आपराधिक न्याय प्रणाली चलती रही। इसकी जगह भारतीय आत्मा के साथ ये तीन कानून स्थापित होंगे और हमारी आपराधिक न्याय प्रणाली के अंदर बहुत बड़ा परिवर्तन आएगा। उन्होंने जोर देकर कहा कि भारतीय न्याय संहिता में महिलाओं से जुड़े अपराधों को रोकने के लिए खास कदम उठाए गए हैं। अभी के भारतीय दंड संहिता यानी आईपीसी में इस तरह के अपराध को रोकने के लिए स्पष्ट रूप से कोई कानून नहीं है। यदि कोई व्यक्ति धोखे से महिला से शादी करने का वादा कर उसके साथ यौन संबंध बनाता है तो आईपीसी की धारा 376 के तहत केस दर्ज होता है। अदालत मामले को सुनने के बाद अपने विवेक के आधार पर फैसला और सजा सुनाती है। अब समझते हैं कि आखिर इस कानून को बनाने की जरूरत ही क्यों पड़ी। जानकारों के मुताबिक समय के साथ अपराधों का वर्गीकरण हो गया है। अपराध को अंजाम देने के तरीके बदले, लेकिन कानूनी प्रावधान में बदलाव नहीं हुआ। ऐसे में पुराने कानूनों के मुताबिक ही केस दर्ज होने लगे, जिससे दिक्कतें होने लगी। इसलिए स्नैचिंग, आतंकवाद, साइबर अपराध, समलैंगिकता और मॉब लिंचिंग आदि के बारे में नए बिल में प्रावधान है। रेप के मामलों में भी दो तरह की शिकायत आ रही थी। पहला, झूठा प्रलोभन देकर यौन शोषण और दूसरा, जबरदस्ती यौन संबंध। आमतौर पर यौन शोषण के मामलों में आईपीसी की धारा 375 और 376 के तहत पुलिस रेप का केस दर्ज कर रही थी। ऐसे में न्याय प्रक्रिया और सजा तय करने के दौरान कोर्ट में दिक्कत आ रही थी। यही वजह है कि महिलाओं की सुरक्षा से जुड़े इस कानून को अब दो हिस्सों में बांटने का फैसला लिया गया है। पहला हिस्सा यानी झूठा प्रलोभन देकर यौन शोषण करने के मामले को अब नए कानून के सेक्शन 69 में शामिल किया गया है। वहीं दूसरे हिस्से यानी जबरदस्ती संबंध बनाने या रेप को सेक्शन 63 में रखा गया है। इससे जुड़ी सजा को सेक्शन 64 में रखा गया है। सेक्शन 69 के तहत नाम बदलकर नौकरी का प्रलोभन देकर या झूठे वादे से यौन संबंध बनाने को अपराध माना गया है। इसके तहत 10 साल की सजा का प्रावधान किया गया है। लेकिन सवाल अब भी यह है कि क्या कानून में बदलाव के बाद न्याय मिलना आसान हो जाएगा या फिर उस न्याय के लिए अभी भी कोर्ट के चक्कर काटने पड़ेंगे।